सूचना का अधिकार आयोग, Right to Information Commission मालती भिलाई के पास एक बस्ती में रहती थी वह कई महीनों से अपना राशनकार्ड बनवानी की कोशिश कर रही थी उसने चौथी बार अपना फार्म भर्वा के विकासखंड कार्याले में जमा किया कुछ दिन बाद जब वह विकासखंड कार्याले में अपना राशनकार्ड लेने गई तो संबंधित अधिकारी ने कहा कि आपका आवेदन पत्र प्राप्त नहीं हुआ है मालती ने अपने आवेदन की पावती दिखाई तो अधिकारी ने कहा उसे उनका आवेदन ढूंधना पड़ेगा मालती उनके इस उत्तर से बहुत उदास और परिशान हुई वह अपने घर जा रही थी तो रास्ते में उसे अपने पडोस में रहने वाला एक लड़का रमेश मिला रमेश ने उसे परिशान देख कर पूछा क्या बात है आप इतनी दुखी क्यों हो मालती ने बताया वह चार बार राशनकार के लिए फार्म भर कर आवेदन दे चुकी है लेकिन विकासखंड कार्याले में हर बार उसका आवेदन गुम हो जाता है रमेश ने कहा आप जन सूचना अधिकार के अंतरगत अपने आवेदन के विशे में जानकारी क्यों नहीं मांगती रमेश ने मालती को बताया सन 2005 में बने एक कानून के अनुसार हम किसी भी कार्याले से कोई भी जानकारी एक फार्म भर कर निश्चित राशी जमा करके ले सकते हैं इस कानून को जन सूचना का अधिकार कहते हैं मालती ने कहा बेटा मुझे इस कानून के बारे में कुछ पता नहीं है रमेश ने कहा चाची आप चिंता मत केजी मैं कल सूचना के अधिकार का प्रपत्र लाऊंगा उसे भर कर हम आपके राशनकार के विशे में विकासखंड कार्याले से जानकारी मांगेंगे अगले दिन मालती ने रमेश की सहायता से जन सूचना अधिकार अधिनियम के अंतरगत विकासखंड कार्याले में अपने राशनकार के इस्थिती की जानकारी मांगे लगभग 20 दिन के बाद मालती के घर एक पत्र आया जिसमें बताया गया राशनकार बनकर तयार है वह संबंधित अधिकारी से पावती दे कर राशनकार ले सकती है इस तरह सूचना का अधिकार हमें अपने हितों की सुरक्षा करने का अधिकार देता है भारत सरकार ने हमें यह अधिकार 12 अक्टूबर सन 2005 में दिया है केंद्री और राज्जी इस्तर पर सूचना आयोक का गठन किया गया है सूचना के अधिकार के तहट हम दस्तावेजों वह अभिलेखों का अवलोकन कर सकते हैं तथा किसी संस्था से अभिलेख की प्रमाडित प्रतिलिपी ले सकते हैं इसके अंतरगत वीडियो कैसेट भी लिया जा सकता है किसी संस्था द्वारा जानकारी उपलब्ध न कराय जाने के स्थिती में हम उस राज्जी के सूचना आयोक को शिकायत कर सकते हैं सूचना अधिकार में हमें चाही गई जानकारी 30 दिनों के अंदर और किसी व्यक्ति के जीवन तथा स्वतंतरता से जुड़ी हो तो 48 घंटे के भीतर दिये जाने का प्रावधान है जिस संस्था से सूचना चाही गई है उस संस्था या अधिकारी द्वारा समय सीमा में जानकारी उपलब्ध नहीं कराने पर उन्हें प्रति दिन 250 रुपए या अधिक्तम 25,000 रुपए तक जुर्माना किया जा सकता है सूचना के अधिकार से सरकारी गैर सरकारी संस्थाओं में पार दर्शिता आई है और अब अभिलेखों के रख रखाओं में सावधानी बर्ति जाती है सूचना का अधिकार अधिनियम के अंतरगत आवेदन का संभावित प्रारूप क्रमांक एक आवेदक का नाम दो पूरा पता तीन दूरभाष संख्या यदी हो तो चार आवेदन देने का दिनांक पांच कार्याले का नाम छे क्या चाहते हैं नकल कार्य निरिक्षण, रिकॉर्ड निरिक्षण, रिकॉर्ड की प्रमाडित प्रती, प्रमाडित नम्मूना साथ आवेदन के साथ जमा किया गया शुल्क 10 रुपे नगत, चालान, मनी ओर्डर, नौन जुडिशियल स्टॉंप आठ, क्या आवेदक गरीबी रेखा के नीचे आते हैं हाँ या नहीं यदि हाँ तो BPL सुची का अनुक्रमांक आवेदक के हस्ताक्षर